दोस्तों आम तोर पर लहसुन का प्रयोग खाने को स्वादिष्ट बनाए के लिए आप सभी करते होंगे जैसे लहसुन खाने का स्वाद बढ़ा देता है ठीक उसी प्रकार से ये कई सारे हमारे शरीर को फायदे भी देता है जो कि आपको चौका सकते हैं जी हाँ लहसुन और शद्य गुनों से भरपूर है जो कि आपको स्वस्थ बनाए रखने में महत्वपुन भुनिकाने पाता है लिकिन सही तरीके से इसका इस्तेमाल करना जानेंगे तो यह आपके जीवन से बिमारियों को भी दूर करेगा कई लोग इसके गुनों से वाकित नहीं होते हैं यानि की नहीं जानते हैं कब इसका इस्तेमाल करना चाहिए कब बढ़ाना चाहिए और कब कम करना चाहिए तो हम आपको आज इस वीडियो में बताने जा रहे हैं सुबह खाली पेट अगर आप लहसुन का सेवन करते हैं जैसे कि हम आपको बताएंगे इस वीडियो में उस तरीके से तो आपके शरीर को बहुत से लाव मिलेंगे तो क्या-क्याल आप मिलेंगे लहसुम के सेवन से कौन-कौन सी बिमारी को आप कंट्रोल कर सकेंगे और कब नहीं सेवन करना चाहिए और किस तरीके से इसका सेवन करना चाहिए कितनी मातरा होने चाहिए एक दिन में ये सब कुछ इस वीडियो में हम आपको बताएंगे जानते हैं लहसुन के पायदों के बारे में लहसुन का सेवन करना उन लोगों के लिए बहुत पायदे मंद होता है जिनका खून गाढ़ा होता है लहसुन ब्लड क्लोटिंग को रूपता है इसलिए सुबह के समय खाली पेट लहसुन की एक कली खाना चाहिए इससे ब्लड क्ल लहसुन की कच्छी कली का सेवन कीजिए आप चबा करके इसके सेवन से आपका खुंद साफ होगा जिससे कील मुहासे की समस्या धीरे-धीरे खत्म हो जाएगी लहसुन अपने एंटियोक्सिडेंट कुनों के चलते कोलेस्ट्रोल के अस्तर को नियंतरित रखता है यादि आप लहसुन का नियमित रूप से सेवन करते हैं तो आपका ब्लड प्रेशर और ब्लड शुगर दोनों ही नियंतरर में हो जाता है सरदी खासी से अगर आप परेशान रहते हैं तो आपको लहसुन उससे छुटकारा दिलाएगा जिहां जल्दी आपको सरदी लग जाती है खासी भी हो जाती है तो इसका मतलब यह हुआ कि आपके अंदर रोगों से लड़ने की शमता कम है आपका इमुन सिस्टम कमजोर है रोग प्रति रोधक शमता कमजोर होगी तो बिमार होना स्वभाविक है अगर आप इसे मजबूत करना चाहते हैं तो आपको रोज अपनी दिन च प्रति रोधक शमता को बढ़ाने में कारगर सिद्ध होता है लहसुन और शध्य गुनों से भरपूर है इसलिए इसका नियमेत रूप से सेवन आपको बहुत सारे लाब देता है साथी साथ यह इन्फेक्शन को दूर करने में भी महतोपूर भूमी काने पाता है अगर आप अपने बढ़ते हुए वजन से परिशान हो गए है तेलहसुन का सेवन आपके लिए काफी लाब दायक हो सकता है प्रती दिन आप खाली पेट लहसुन का सेवन कीजिए यह आपके बढ़ते हुए वजन को कम करने में मदद करेगा पेट की समस्या से निजात दिलाने में भी लहसुन बहुत ही कारगर अश्यदी की तरह से कारे करता है इसके सेवन से पेट की समस्या से निजात मिल जाती है संक्रमर को खत्म करने में भी लहसुन की बहुत ही अहम भूमिका होती है यह संक्रमर से लड़ने में कारगर होती है गठिया के दर्द में भी लहसुन बहुत ही कमाल के उश्यादी के रुप में कारे करता है आप चाहें तो ओयल में लहसुन को पका करके गठिया वाले अंग पर मालिश कर सकते हैं इससे सुजन भी जाएगी दर्द भी जाएगा और इसका सेवन कर सकते हैं इसके सेवन से भी आपके पेट में गैस नहीं बनती है कबजित नहीं बनती है तो इस वजह से आपका स्वास्त ठीक होने लग जाता है तीजी से कमाल के उश्यदिय लहसुन इसका सेवन जरूर करना चाहिए अब कितना करना चाहिए ये समझ लिजे एक दिन में दो से आप तीन कली लहसुन की खा लिए तो ये आपके लिए परियापत है इसका मतलब ये समझ लिजे जो एक उसकी पोटी होती है उसमें से आपको निकालना ह तीन खालि हैं, वह personalized को ejectता हैं, सब्सक्न करना जाए है, तर्द में घरूर करना चाहिए, आप में से कितने लोगll है जो लहसन का 7 करते हैं, पर सही तरीके से नहीं कर पाते हैं, जरूर बताइए, अगर आप चाहते हैं, कि और deeply हम आपको बताएं कि क्या आपको ध्यान रखना चाहिए कौन-कौन सी बिमारी में ध्यान रखना चाहिए वैसे तो हमने आपको बता दिया जिनका blood पतला हो या जिनको operation होने वाला हो उनको इसका 7 से बचना चाहिए नहीं करना चाहिए नहीं तो उनकी problem बढ़ सकते हैं बाकी लोगों को कोई खत्रा नहीं हमेशा ही फायदा ही हैं बाकी लोग उनका चाहें तो लाब ले सकते हैं यह आज की वीडियो रही ऐसी ही नई वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लिजे बेल नोटिफिकेशन को ओन कर लिजे ताकि नई वीडियो जब भी हम लाएं नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले फिलहाल आज की इस वीडियो से विडियो से विडियो को अंता तक देखा आपने इसलिए दिल से धन्यवाद